फिनाले से पहले अंतिम पड़ाव में बिग बॉस के घर में कौन लड़ रहा है बॉस की तरह आखिर क्या कहती है जनता सारी बते बताऊंगी लेकिन उससे पहले अपनी मार्च पानल को लाइक श्वेर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए मैं पूजा और आप देख रहे हैं तो फिनाले दो दिन बाद है और ऐसे में हर कांटेस्टेंट जी तोड महनत कर रहा है फिनाले की तरफ पहुचने के लिए और ऐसे में लगातार वो घर के अंदर लड़ाई कर रहे है जगड़े कर रहे है टास्क जıtने की कोश Issक रहे है और करेडी बिग बॉस को दो फाइनलिस्ट मिल चुके है अभिनव और इजाज खान अब चार लोगों में कॉंपेटिशन है वह राहुल वैदि निकी तंबोली रूबीना दिलायक और जैस्मिन भसीन और यह चारों सदस्य जो है वह नॉमिनेटेड है लेकिन जो प्रोमो आया है उसमें हम देख सकते हैं किस तरीके से एक दूसरे की खामियां बता रहे हैं बिग बॉस के सामने कंटेस्टेंट और वह कह रहा है कि क्यों यह कंटेस्टेंट से वह बेटर है और क्यों यह कंटेस्टेंट जो है वह घर में रहने के लायक नहीं है लेकिन इसी सब के बीच जो है बिग बॉस का नया खेल तो चलता ही रहता है पर जो वो खेल खेलते हैं यानि कि audience पोल करते हैं कुछ सवालात करते हैं audience से और इसका reaction जो है audience बखू भी उनके social media handle पर देते हैं ऐसे में उन्होंने question किया है अब इस बार उनका क्या question है यह मैं आपको बताती हूं वो पूछते हैं in the last stretch of the race who do you think is picking fight like a boss तो उन्होंने बोल रहा है कि आप जो जो अंतिम पड़ाव है उसमें आपको क्या लगता है कि कौन बिग बॉस में बॉस की तरह लड़ रहा है तो ऐसे में उन्होंने चार option दिये है राहूल, रुबिना, जैस्मीन, इजाज एसे में राहूल को 27% वोट मिले है रुबिना दिलाएक को 52% वोट मिले है जैस्मीन बसीन को 13% वोट मिले है एजाज खान को 8% वोट मिले है लाइक बॉस की तरह लड़ाई को लेकर क्योंकि दो हफते से जो है वह अपने लिए लड़ गया है और जिस तरीके से लड़ाई कर रही है बुग बॉस के घर के अंदर रूबीना ही चाही हुई है उनकी विज़े से कविता भी घर से बेगर हो चुकी है और साथ ही जो है वन आर्मी बनकर जो है वो बहुत रही है तो ऐसे में उनके ऐही कहाँ रहे हैं कि सोचल मीडिया पर जो है आप्शन में देख सकता है कि इतने पॉसेंट से वो आगे निकली है 52 पॉसेंट से और ऐसे में फैंस कहा रहा है कि घर की एक ही बास है बिग बॉस के घर की वह है रोब के लिए टे क्यार